पट्री पर तौरती रेल जोड़ती है गाउं को शहर से उपज, उद्पाद और उद्ध्यम को बाजार से उन्मीदों को उनकी मन्जिल से प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की विजनरी लीडर्शिप में अब रेल जोड़ेगी उनसे जिन्होंने जोड़ा था पूरे भारत को और बनाया था अखन्द देश और दुनिया भर के लाखों परियटकों के आकर्शन का केंद्र बन चुकी, विश्व की सबसे उची, सरदार वल्लभाई बटेल की प्रतिमा, स्टैच्यो अफ यूनिटी, अपनी अध्भुत बनावट एवं अत्याथुनिक सुविधाओं से युक्थ होने के कारण, बन गई है लोकुप्रिय टूरिस डेस्टिनेशन, जिससे लगातार बढ़ रही है परियटकों की संख्या, इसी को ध्यान बे रखकर स्टैच्यो अफ यूनिटी तक होगी, अब डायरेक्ट रेल कनेक्टिविटी, जिससे यहां तक की यात्रा बनेगी और सुगा, होगी य इसे केवडिया तक 35 किलोमेटर की पिछाई है नई ब्रॉड गेज रेल लाइन, साथ ही धबोई से चांदोत तक 18 किलोमेटर नैरो गेज लाइन को ब्रॉड गेज लाइन में किया है परिवर्त है यही नहीं केवडिया में किया गया है अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस भारत के पहले ग्रीन स्टेशन का निर्मान इस पूरी परियोजना की मन्जूरी मिलते ही तुरंत शुरू किया गया काम लेकिन ये राह नहीं थी आसान भारी वर्षा और कुरोना जैसी महामारी ने रोकनी चाही काम की रफ्तार लेकिन भारतिय रेल के बुलंद होसलों ने हर चुनोती की गिराई दीवाद और लिखी सफलता की नई कहानी इस परियोजना को कम समय में पूरा करके धभोई चांदोद और केवडिया के स्टेशन भवन लोकल थीम पर हैं आधारत साथ ही 80 किलोमेटर के इस पूरे रेल खंड को किया गया है विद्यु दिक्रित ताकि परियावर्ण रहे प्रदूशन रहे प्रतापनगर धभोई खंड में गती को बढ़ा कर किया गया है 110 किलोमेटर प्रति घंटा इसे 130 किलोमेटर प्रति घंटा करने की है योजना अब ये पूरा क्षेत्र देश की राजधानी दिल्ली धार्मिक नगरी बारानसी, दक्षिन में चेन्नाई आर्थिक केंद्रुक मुंबई सहित देश के प्रमुख स्थानों से जुड़ जाएगा जिस से खुलेंगे विकास के नए द्वार रेल से जुड़ जाने से यहां के लोकल व्यवसायर रोजगार को मिलेगा और बढ़ावा और आत्म निर्भर भारत के विजन को मिलेगी मजबूती आज माननीय प्रतान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं उद्घाटन ठभोई चांदोद आमान परिवर्तित ब्रोड गेज रेल नाइन चांदोद के वड़िया नई ब्रोड गेज रेल नाइन प्रतापनगर के वड़िया नव विद्युतिकृत रेल खन ठभोई जंक्षन चांदोद तथा के वड़िया के नई स्टेशन भवनों का और साथ ही हरी जंडी दिखा कर शुरुवात कर रहे हैं यहां के लिए चलने वाली देश के विभिन स्टेशनों से आठ नई ट्रेन अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ आसान बी आरजी न्यूज आपके मोबाईल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाईल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें